गिराज में आप लोग खुबसूरत निश बना सकते हैं और उसमें कोई खुबसूरत आयत वगएरा लिखवा सकते हैं असलाम लेकूम मेरा नमे सोहेब हाज़र में एक नए इंफरुमेटिव वीडियो के साथ आज की हमारी वीडियो है कि आप अपने घर के लॉन में अपने घर की निशिज में दिवारों में कुछ ऐसा काम कर सकते हैं जिससे आप लोग की घर की जो लुक है वो मजीद बेतर हो सकती है आप लोग के घर की दिवारे मजीद खुबसूरत हो सकती हैं जो लोग अपने lawn में बकाइदा गरास वगरा नहीं लगाना चाहते उनके लिए ये एक idea है कि आप अपने घर के ये दिवार पे sitting area बना सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं artificial grass के साथ ये tile लगाई गई है आप देख सकते हैं ये artificial grass है tile और artificial grass के साथ ये एक touch दिया गया दिवार में जो के एक बहुत ही खुबसूरत look दे रहा है बाकी ये marble लगाया गया है tile लगाया गया है और इसके लवा पौते भी लगाया गया है इस area में नीचे porch की tile भी आप देख रहे हैं और ये उपर लगाया गया है tropical grey night आप अपने घर में कोई भी marble लगाना चाहें लगा सकते हैं अगर आप lawn नहीं बनाना चाहते हैं तो दिवार में ये आप अपना काम जरूर कर लें आप अपने lawn में कुछ चीजें भी खड़ी कर सकते हैं जैसे के bikes वगायरा और ये आप लोगा जो थोड़ा सा area है इसमें आप लोग ये भी बना सकते हैं जैसा के ये tile और artificial grass इसके लवा निशिज में आप लोग काफी ज़्यादा काम कर सकते हैं वो भी आप लोगों को दखाते हैं वीडियो में आगे जाके तो इस तरह आप लोग इदर sitting area बना सकते हैं इसको आप अपने चट की sorry घर के जो चट है उस पर भी बना सकते हैं एज बार्बी क्यू sitting बना सकते हैं आप इसको और ये घर की चट पे भी बन सकता है और ये इदर बना हुआ है एक lawn में और अभी आप लोगों को दखाते हैं ये एक खुबसूरत निश ये आप दे सकते हैं ये घर के गराज के बिलकुल सामने निश है जिसमें खुबसूरत आयत लिखी हुई है तो आप लोग इस तरह निशिज में ये मुजैक का काम है ये जरूर करवाएं और फ्रंट पे टाइल लगी हुए जो के बहुत ही खुबसूरत लुक दे रही है इसके लवा लेफ्ट साइड पे भी दिवार है जिसमें भी आप लोग ये गरास लगा सक सकते हैं जिससे आप लोग के जो घर की लुक है वो मजीद बेहतर हो जाती है और दिवारें हैं जो वो खराब भी नहीं होती और सेम वगारा का जो जहां पर इशू हो वहां पर ये काम आप कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं जहां पर सेम आने का मसला हो वहां पर आप का एरिया है यहां पे हमने ग्रास वगएरा या पौदे वगएरा नहीं लगाई पौदे लगाए हैं लेकन ऊपर लगाए है और दिवार में ये एक सिटिंग एरिया बना दिया है आप इदर बैठ के चाय वगएरा न्जॉए कर सकते हैं और एक खुबसूरत लुक देता ये इसके लावा घर के अंदर भी आप लोगो निशीज में दखाते हैं जी तो यह आप देख सकते हैं निश में खुबसूरत वर्क किया गया है जो के लॉबी का एरिया है में एंटरस का जो के बहुत ही खुबसूरत लुक दे रहा है तो इस तरह आप लोग अपने घर की जो लुक है वो चेंज कर सकते हैं तो यह थी हमारी आज की वीडियो मीद करते हूं आप लोगो पसंद आई होगी अगर आप इस तरह की मजीद घर को डिजाइन करने के आइडियास देखना चाते हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं मिलते नेक्स वीडियो के साथ अपना बहुत सारा ख्यार रखिए अलाफीस